गुड इवनिंग class 10th की प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का सप्लीमेंट्री रीडर का छठा चैप्टर चल रहा है, the making of a scientist. आज हम लोग इस चैप्टर की आपकी किताब के शुरुआत के पाँच शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को देखेंगे। मीन्स आपके किताब के इस चैप्टर में दस शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो आज की क्लास में हम लोग शुरुआत के पाँच शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को कवर करेंगे। बाकी बचे हुए अन्य शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की क्लास आपको पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगा। और अभी तक जितनी क्लासेस आपकी हो चुकी हैं, यदि उनमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँगे तो वहां पर आपको class 10th की नया सेशन की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें अब तक जितनी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छूटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और इस सेशन का हम लोग का english में टारगेट है 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। जितनी भी क्लासेस आपको दी जा रही हैं आप हर एक क्लास को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और ये क्लास केवल यूट्यूब के बच्चों के लिए है। पेड क्लास में सभी दसों शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन कराए जा चुके हैं और उसका पीडीएफ भी दिया जा चुका है। तो इसलिए अगर पेड क्लास के बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं तो प्यारे बच्चे आप लोग अपने पेड क्लास के ग्रुप में जाइए, वहां पर आपको इसकी क्लास मिल जाएगी, क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप लोग वहां से देख करके पूरा कर लेंगे। और जो बच्चे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं, अगर आप पेड क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी प्यारे पूरा प्रोसेस की पेड क्लास में एडमिशन कैसे लें, फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्या-क्या चीज़ें उसमें आपको देखने को मिलेंगी, इसके बारे में विस्तार से क्लास के अंत में आपको बता दिया जाएगा। अब जल्दी से हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और class 10th की हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर दें। अब भैया देखिए यहाँ पर आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन लिखा हुआ है और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के नीचे देखिए इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं। इंस्ट्रक्शन में देखिए क्या लिखे हुए हैं, answer the following questions. Means हो जाएगा कि निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए in not more than 25 words, और इन प्रश्नों के उत्तर 25 से अधिक शब्दों में नहीं होने चाहिए। मतलब भैया आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का उत्तर 25 से कम शब्दों में होना चाहिए। मतलब 15 से 20 शब्दों में भी अगर आपका short answer type question complete हो जा रहा है तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर 25 से कुछ ज्यादा शब्द भी हो जा रहा है, जैसे 30 या 35 शब्द भी हो जा रहा है, तब भी आप बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन बिल्कुल सही है। हाँ, 35 से अधिक शब्द नहीं होना चाहिए, आप इस चीज को दिमाग में बनाए रखेंगे। अब चलते हैं पहले प्रश्न पे, देखते हैं पहला प्रश्न क्या दिए हुए हैं।
यहाँ पर देखिए आपका पहला प्रश्न दिए हुए हैं, in his second class means दूसरी कक्षा में व्हाट डिड ही डू, उसने क्या किया। उसने मीन्स किसकी बात हो रही है, रिचर्ड इब्राइट की बात हो रही है। मीन्स दूसरी कक्षा में रिचर्ड इब्राइट ने क्या किया। तो भैया दूसरी कक्षा में रिचर्ड इब्राइट ने क्या किया था, तितलियों के सभी 25 प्रजातियों को इकट्ठा कर चुके थे ना, तो इसी को इस प्रश्न के उत्तर में लिख देंगे। देखिए कैसे इस प्रश्न का उत्तर लिखे हुए हैं। In his second class means दूसरी कक्षा में इब्राइट हैड कलेक्टेड, इब्राइट इकट्ठा कर चुके थे all 25 species of butterflies, means तितलियों के सभी 25 प्रजातियों को इकट्ठा कर चुके थे, फाउंड जिसे पाए थे, अराउंड मीन्स चारों तरफ, हिज होम टाउन मीन्स अपने गृहनगर के, जिसे वे अपने गृहनगर के चारों तरफ पाए हुए थे। मीन्स दूसरी कक्षा में इब्राइट जो है तितलियों के सभी 25 प्रजा-, प्रजातियों को इकट्ठा कर चुके थे, जिसे वह अपने गृहनगर के आसपास पाए हुए थे। तो भैया ये पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार फिर से देख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग दूसरे प्रश्न के उत्तर पर आगे बढ़ेंगे। इसका उत्तर देख लीजिए। In his second class Ebright had collected all 25 species of butterflies found around his home town. आगे बढ़ते हैं, दूसरे प्रश्न पे पढ़ते हैं, बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा प्रश्न क्या है। यहाँ पर प्यारे बच्चों देखिए आपका दूसरा प्रश्न दिए हुए हैं, who were the important people, कौन महत्वपूर्ण लोग थे in Ebright's life means Ebright के जीवन में, मीन्स इब्राइट के जीवन में महत्वपूर्ण लोग कौन थे एंड वाई और क्यों थे। तो भैया सबसे महत्वपूर्ण इनके लिए इनकी माँ थी। क्यों थी? क्योंकि वह इनके एक्सपेरिमेंट में, इनके प्रयोगों में सहायता करती थी और उन्हें प्रोत्साहित करती थी आगे काम को करने के लिए, एक्सपेरिमेंट को करने के लिए वह उन्हें प्रोत्साहित किया करती थी। तो सबसे महत्वपूर्ण कौन हो गई इनके लिए? इनकी माँ ही हो गई। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखे हुए हैं। इब्राइट्स मदर, इब्राइट की माँ। अब यहाँ पर हमने इनका नाम भी लिख दिया हुआ है, इब्राइट की माँ का। इब्राइट का नाम, इब्राइट की माँ का नाम क्या है? जैकलीन कैथरीन इब्राइट। ये इनकी माँ का पूरा नाम है जैकलीन कैथरीन इब्राइट। हालांकि इनकी माँ का नाम चैप्टर में कहीं पर भी नहीं दिया हुआ है, लेकिन हमने आपको यहाँ पर लिख दिए हुए हैं ताकि आप इसे लिख दोगे तो और बेहतरीन आपका उत्तर देखने को मिलेगा। तो क्या हो जाएगा कि Ebright's mother Jacqueline Catherine Ebright, means Ebright की माँ Jacqueline Catherine Ebright was the most important person, यही सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति थी in Ebright's life means Ebright के जीवन में। मीन्स इब्राइट की माँ ही इब्राइट के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण पर्सन थी। बिकॉज, अब यहाँ पर वाई पूछे हुए हैं ना, इसका उत्तर देखिए बिकॉज में लिखा हुए हैं। बिकॉज क्योंकि शी हेल्प्ड, वह मदद करती थी, इन हिज एक्सपेरिमेंट, उसके प्रयोगों में, क्योंकि वह उसके प्रयोगों में मदद करती थी, एंड इनकरेज्ड हिम, और उससे प्रोत्साहित किया करती थी। तो भैया ये हो गया दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। क्या उत्तर हो गया एक बार फिर से देख लीजिए। Ebright's mother Jacqueline Catherine Ebright was the most important person in Ebright's life because she helped in his experiment and encouraged him. अब आगे बढ़ते हैं भैया, तीसरे प्रश्न पे बढ़ते हैं, देखते हैं तीसरा प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए आपके सामने तीसरा प्रश्न है, वाई ही स्टॉप्ड, उसने क्यों रोक दिया। कलेक्टिंग बटरफ्लाइज मीन्स तितलियों को इकट्ठा करना, मीन्स उसने तितलियों को इकट्ठा करना बंद क्यों कर दिया। तो भैया क्यों बंद कर दिए हुए थे? क्योंकि एब्राइट को लगने लगा था यह टेडियस मीन्स उबाऊ लगने लगा था, इसके साथ साथ उन्हें ज़्यादा इसका परिणाम नहीं मिल रहा था, मीन्स फीडबैक उसका ज़्यादा नहीं मिल रहा था, तो इसलिए उन्होंने तितलियों को पकड़ना, कलेक्शन करना बंद कर दिए हुए थे। आप देखिए इस प्रश्न का यही उत्तर लिखे हुए हैं। देखिए क्या लिखे हुए हैं, ही स्टॉप्ड, उन्होंने रोक दिया, कलेक्टिंग बटरफ्लाइज मीन्स तितलियों को इकट्ठा करना, उन्होंने तितलियों को इकट्ठा करना रोक दिया, बिकॉज क्योंकि, यहां से आपका मेन उत्तर शुरू होता है, क्योंकि इट वाज टेडियस, यह उबाऊ था। टेडियस मीन्स होता है उबाऊ, उबाऊ मीन्स कर सकते हैं बोरिंग, क्योंकि यह बोरिंग था, टेडियस था। And there वा-, and there was not much feedback, और इसका अत्यधिक परिणाम भी नहीं मिल रहा था, तो इसलिए उन्होंने तितलियों को कलेक्शन करना मीन्स इकट्ठा करना बंद कर दिए। तो भैया ये हो गया तीसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। क्या उत्तर हो गया? He stopped collecting butterflies because it was tedious and there was not much feedback. आगे बढ़ते हैं, चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं चौथा प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए प्यारे आपका चौथा प्रश्न दिए हुए हैं, विच प्रोजेक्ट, कौन सी परियोजना, परियोजना मीन्स प्रोजेक्ट मीन्स समझ जाओ, विच प्रोजेक्ट कौन सा project of Ebright means Ebright का, इब्राइट का कौन सा project won first prize means पहला पुरस्कार जीता in the county science fair means county science मेले में। मीन्स इब्राइट की किस परियोजना ने या फिर किस प्रोजेक्ट को काउंटी साइंस फेयर में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ। तो भैया किस प्रोजेक्ट को इनके काउंटी साइंस फेयर में पहला स्थान प्राप्त हुआ था? तो आपके दिमाग में याद होगा कि जो उन्होंने मोनार्क प्यूपा पर 12 गोल्ड जो है स्पॉट्स थे, जो, अ, 12 जो सुनहरे धब्बे थे, सभी लोगों को लगता था कि वह धब्बे केवल ऑर्नामेंटल होते हैं, मीन्स वे केवल सजावटी हैं, लेकिन इब्राइट ने एक ऐसी मशीन का आविष्कार किया जो बता रही थी कि ये जो सुनहरे धब्बे हैं ये क्या कर रहे हैं, हार्मोन्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, मीन्स हार्मोन्स उत्पन्न कर रहे हैं, और ये हार्मोन्स जो है इन बटरफ्लाइज के संपूर्ण विकास के लिए, मीन्स संपूर्ण विकास के लिए आवश्यक है।
तो ये उन्होंने अपनी मशीन से पता किया हुआ था। तो भैया इसीलिए उन्हें county science, county science fair में पहला स्थान प्राप्त हुआ था। अब इसी को इस प्रश्न के उत्तर में लिख देंगे। देखिए कैसे इस प्रश्न का उत्तर लिखे हुए हैं। इब्राइट बिल्ट अ डिवाइस, इब्राइट ने एक यंत्र का आविष्कार किया, दैट शोड जो दिखा रहा था, that the teeny gold spots की जो छोटे सुनहरे धब्बे हैं on a monarch pupa means monarch pupa पर, मोनार्क प्यूपा पर जो, जो छोटे जो है सुनहरे धब्बे हैं, वर प्रोड्यूसिंग वे उत्पन्न कर रहे हैं अ हार्मोन, एक हार्मोन्स को उत्पन्न कर रहे हैं, नेसेसरी जो आवश्यक है for the butterflies full development means जो है तितलियों के संपूर्ण विकास के लिए, फुल मीन्स हो जाएगा संपूर्ण डेवलपमेंट विकास, मीन्स जो तितलियों के संपूर्ण विकास के लिए क्या है, नेसेसरी है, मीन्स आवश्यक है। तो ये जो है इसका खोज किसने किया हुआ था, ऐसे यंत्र का किसने आविष्कार किया जो इस चीज को बताया, जो है ये रिचर्ड इब्राइट ने आविष्कार किए हुए थे। अब देखिए दिस प्रोजेक्ट, यह परियोजना या फिर यह project won the first prize means पहला पुरस्कार प्राप्त की in county science fair, county science fair में मीन्स काउंटी विज्ञान मेला में यह प्रोजेक्ट पहला स्थान प्राप्त किया। तो भैया प्रोजेक्ट क्या हो गया, दिमाग में आपका घुस गया ना कि उन्होंने जो आविष्कार किया था, क्या आविष्कार किया हुआ था कि जो मोनार्क प्यूपा पर छोटे-छोटे सुनहरे धब्बे होते हैं वे ऐसे हार्मोन्स प्रोड्यूस कर रहे हैं जो बटरफ्लाइज के फुल डेवलपमेंट के लिए क्या है, नेसेसरी है, आवश्यक है। तो उन्होंने इस चीज़ को खोज किए हुए थे, ऐसी जो है मशीन का आविष्कार किए जो इस चीज़ को बता रही थी। तो भैया ये हो गया आपका चौथे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार और देख लीजिए, उसके बाद हम लोग पांचवें प्रश्न की तरफ आगे बढ़ेंगे। इसका उत्तर देख लीजिए। Ebright built a device that showed that the teeny gold spots on a monarch pupa were producing a hormone necessary for the butterflies full development. This project won the first prize in the county science fair. अब आगे बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं पांचवा प्रश्न क्या है। और प्यारे बच्चे टारगेट आपको भूलना नहीं है, इस वर्ष हम लोग को बोर्ड परीक्षा में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स english में लाने हैं। अब यहाँ पर देखिए आपका पांचवा प्रश्न है, in his early childhood means अपने शुरुआती बचपन में what kind of child he was, वह किस तरह का, किस तरह के बच्चे थे, मीन्स अपने शुरुआती बचपन में वह किस तरह के बच्चे थे। किसकी बात हो रही है, रिचर्ड इब्राइट की बात हो रही है। तो शुरुआती बचपन में रिचर्ड इब्राइट किस प्रकार के बच्चे थे, तो भैया रिचर्ड इब्राइट के अंदर शुरुआत से ही ड्राइविंग क्यूरियोसिटी थी, मीन्स तीव्र जिज्ञासा रहती थी चीजों को सीखने के बारे में।
और उन्होंने कलेक्शन किया किसका, बटरफ्लाइज का कलेक्शन किया, रॉक्स का कलेक्शन किया, फोजिल्स का कलेक्शन किया, कॉइन्स का कलेक्शन किया। और इसके साथ साथ वह स्टडीज में मीन्स पढ़ाई में भी बहुत अच्छे थे और अपनी कक्षा में टॉप ग्रेड प्राप्त करते थे, मीन्स उच्च स्थान प्राप्त किया करते थे। तो भैया इन सारी चीजों को इस प्रश्न के उत्तर में लिख देंगे। देखिए कैसे इस प्रश्न का उत्तर लिखते हैं, ध्यान से देखिए, अपना ध्यान इधर उधर भटकाइएगा नहीं। अब यहाँ पर उत्तर देखिए, in his early childhood means अपने शुरुआती बचपन में Ebright had a driving curiosity, Ebright के अंदर तीव्र जिज्ञासा थी। ड्राइविंग मीन्स हो जाएगा तीव्र, क्यूरियोसिटी मीन्स हो जाएगा जिज्ञासा, तीव्र जिज्ञासा थी to learn new things means नई चीजों को सीखने के बारे में। मीन्स शुरुआती बचपन से ही एब्राइट के अंदर नई चीजों को सीखने के बारे में तीव्र जिज्ञासा थी। सो इसलिए ही कलेक्टेड, उसने इकट्ठा किया बटरफ्लाइज मीन्स तितलियों को, रॉक्स मीन्स चट्टान को, फोजिल्स जीवाश्म को एंड कॉइन्स और सिक्कों को, इसलिए वह इकट्ठा किया करता था। He was good in studies, वह पढ़ाई में भी अच्छा था। स्टडीज मीन्स हो जाएगा पढ़ाई, वह पढ़ाई में भी अच्छा था। एंड अर्न्ड और प्राप्त किया टॉप ग्रेड्स उच्च स्थान इन दी क्लास मीन्स अपने कक्षा में, और अपनी कक्षा में उस उच्च स्थान उसने प्राप्त किया। तो भैया ये हो गया आपके पांचवें प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। क्या उत्तर हो गया? In his early childhood Ebright had a driving curiosity to learn new things, so he collected butterflies, rocks, fossils and coins. He was good in studies and earned top grades in the class. तो भैया ये पांचवा प्रश्न का यही उत्तर हो गया। पांचों प्रश्न आपके कंप्लीट हो गए। बाकी जितने भी इस जो है इस चैप्टर में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन इसके अलावा जितने बचे हैं उन सबके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की आपको क्लास पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिल जाएगी। एक बार आपको बता देते हैं कि पेड क्लास में एडमिशन कैसे लेंगे और पेड क्लास में आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलेंगी, उसके बाद क्लास की समाप्ति करेंगे। तो भैया यहाँ पर देखिए आपको पेड क्लास की फैसिलिटीज लिखी गई हैं कि यहाँ पर आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, means first paper plus grammar पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा, आपको क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, डाउट्स क्लासेस चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, मीन्स आपकी बोर्ड परीक्षा में किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आएगा उसका मॉडल पेपर के रूप में आपको पहले से प्रैक्टिस करा दिया जाएगा, और रिवीजन सीरीज आपको पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगी। और फीस केवल चार सौ निन्यानवे रुपए है, ये पूरे सेशन के लिए है जब तक आपकी बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती है। और आप पेमेंट कैसे करेंगे, आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आपको इसी नंबर पर पेमेंट करने हैं अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं।
या फिर आपको एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट को व्हाट्सएप कर देने होते हैं। तो उसके बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद चौबीस घंटे के अंदर ही आपको पेड क्लास के ग्रुप पे ऐड कर दिया जाएगा। बाकी प्यारे अगर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत पेमेंट की रिकॉर्डिंग आ रही है तो आप इसी नंबर पर चौबीस घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपके कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया अब जो है हम लोग क्लास की समाप्ति करते हैं। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करेंगे। कभी हार न मानने की आदत ही एक दिन बड़ी जीत दिलाती है, तो इसलिए प्यारे बच्चे आप हार नहीं मानो, लगातार अपनी पढ़ाई में जुटे रहो। और अगर जो है लगातार आप जुटे रहो, जुटे रहे तो प्यारे बच्चे एक दिन कामयाबी आपके कदमों को चूमेगी। तो इसलिए प्यारे बच्चे आपसे निवेदन है कि आप अपनी पढ़ाई को लगातार करते चलिए, एक दिन आपको अपनी मंजिल मिल जाएगी। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपनी परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।